IPL टीमों को मिल गया मुकाबला जिताने बना फॉर्मुला चाहे बने 130 या बने 220 टन अब जीत की गरंटी मिल गई लीग मैच नहीं बलकि फाइनल में भी काम आएगा ये फॉर्मुला बस टीमों को IPL में खेलने होंगे पूरे के पूरे 20 ओवर जी हाँ ये बात सुनकर आपको अर्प्रणा जरूर लगेगा कि कैसे सिर्फ टीम को जीत का फॉर्मुला मिल गया है ये जानने की जिग्यासा आपके मन में बढ़ गई होगी तो इस फॉर्मुले की पहली क्योजन आपको बताते है आईपेल में टीमो को लगता है जीत का मंत्र मिल गया है क्योंकि अक्सर कहा जाता है कि जीत का कोई मंत्र नहीं होता बल्कि जो टीम अच्छा खेलती है जीत उसे मिलती है ये बात काफी अतक सही हो सकती है लेकिन टीमो को जीत के ट्रिक की भी तराश रहती है कि कैसे जीता जाए, क्या किया जाए, कौन सा हथकंडा अपनाया जाए, हारा मैच जीता जाए IPL में आधे जाधा सफ़रा पूरा हो चुका है और प्ले आफ की रेस रुमान चक मोड पर पहुँच चुकी है इस बीच पिछले करीब 9 मैचों में ऐसा हुआ है, जिसे देखकर कहा जा सकता है कि टीमों को जीत की एहम चाबी मिल गई क्योंकि मामला एक दो मैच का होता तो कोई बात नहीं, लेकिन 9 मैचों से यहीं सलसला चल रहा है और अगर यह आगे भी आने वाले मैचों में जारी रहा, तो फिर सभी टीमें इसी रहा पर चलने की तयारी कर लेंगी चलिए, इस 30 मिनट के वीडियो में आपको समझाने ही कोशिश करते हैं कि आखरकार मामला क्या है और कौन सा जीत का फॉर्मला टीम को मिल गया है दरसर क्रिकेट में माना जाता है कि जो टीम टॉस जीती है उसकी जीत के संभावना ज्यादा रहती है खास तोर पर टी 20 डिकेट में जो शाम के वक्त खेला जाता है टॉस जीते वाले कप्तान के पास मौका होता है कि वो पिच और मौसम के हिसाब से फैस्ट आले कि उन्हें पहले क्या करना है टॉस की बात अलग रही लेकिन पिछले 9 मैचों से लगातार वही टीम आईपेल के मैच जीत रही है जो पहले बले बाजी कर रही है यानि इन मैचों में कोई भी टीम दिये गई टार्गर का पीशा नहीं कर पा रही और हा रही है ये सिसला शुरू हुआ था 22 अपरल से और अभी तक आईपेल में ये जारी है उस दिन शनिवार था और आईपेल में डबल हेडर का वक्त था पहला मैच यानि के दिन में गुजराट टैटन्स और लखनों के बीच खेला गया इसमें गुजराट ने पहले बल्ले बाजी की और मैच 7 अनों से जीत लिया अलकि स्कोर ज्यादा बड़ा नहीं था 135 अनों को भी गुजराट ने बचा लिया इस दिन दूसा मैच पंजाब किंग्स और मुंबई इंडियस के बीच हुआ इसमें पंजाब में पहले बल्ले बाजी की 214 नमर आए मुंबई ने 201 रंधना दिये लेकिन मैच पंजाब में 23 अनों से जीत लिया 23 अप्रल को भी दो मैच हुए दिन का मुकाबला RCB और आरस्थान रोयल्स के बीच हुआ RCB ने पहले बल्ले बाजी की और साथ अनों से मैच जीत लिया शाम को CSK और के गयार के बीच मैच हुआ और CSK ने उनचास अनों से इस मैच को अपने नाम कर लिया जब इन दो दिनों के परणाम हमारे सामने आए इसमें DC ने पहले बल्ले बाजी की और साथ अनों से मैच जीत लिया 25 सप्रल को गोजार टाइटनस और मॉंबई इंडियस के बीच मैच हुआ और GT ने पहले बल्ले बाजी करके मैच को 55 अनों से जीत लिया 26 अपनल को और कोलकाता नाइटोरिस और रॉल्ट तौरी चरिंजर्स बैंगलोर के बीछ मैच हुआ, इसमें केकार ने 21 सपनलो से जीत दर्श की। 28 अप्रल को लखनों और पंजाब के बीच मैच हुआ कबाल की बात यह रही कि लखनोंक से इस सीजन का सबसे बड़ा स्कोर 257 बना दिया पंजाब जब बल्लेबाजी करने आई तो 201 बना भी लेकिन मुकाबला लखनों ने 56 से जीत लिया अब देखना होगा की बागी आई पियल में कितनी टीमें पहले बल्लेबाजी करके इज मैच जीती हैं